तो जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी लोग। I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं उत्तर प्रदेश आंगनवाड़ी में ये जो भर्ती आई हुई है जिसका कि ऑनलाइन आवेदन वर्तमान समय में चल रहा है, इसके रिगार्डिंग में। और सबसे खास बात जानते हैं इस वैकेंसी की क्या है। सबसे खास बात इस वैकेंसी की ये है कि इसमें आपका किसी प्रकार का कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होगा। बारहवीं के परसेंटेज के आधार पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। अलग अलग जिलों में यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। सारा कंप्लीट जानकारी मैं आपको दूंगा। उसके अलावा वेबसाइट और अप्लाई लिंक भी प्रोवाइड करने वाला हूं। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल होने वाला है। वीडियो को आप सभी लोग बिल्कुल अंत तक वॉच कीजिएगा। और चैनल पे भी अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। तो दोस्तों आइए बिना समय गवाए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। मैं बात कर रहा हूं उत्तर प्रदेश आंगनवाड़ी में ये जो नई भर्ती आई हुई है जिसका कि ऑनलाइन आवेदन वर्तमान समय में चल रहा है, इसके रिगार्डिंग में देखिए नंबर ऑफ टोटल सीटों की अगर मैं बात करूंगा तो तेईस हजार सात सौ पचास पदों पर यह वैकेंसी जो है आई हुई है। जिसमें हुआ क्या है दोस्तों कि चौवालीस जिलों में पहले ही फॉर्म भरे जा चुके हैं, इसका जो है सिलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट किया जा चुका है। अब जो है ये इकतीस जिलों के लिए ये वैकेंसी निकाली गई है। और ये जो इकतीस जिलों के लिए जो वैकेंसी है ना, ये एक बार और निकाली गई थी पंद्रह मार्च दो हज़ार चौबीस के दिन, लेकिन सोलह मार्च दो हज़ार चौबीस के दिन जो है आचार संहिता लागू होने के कारण इस वैकेंसी को पूरी तरीके से स्थगित कर दिया गया था, रोक दिया गया था। तो फिर से एक बार इन्हीं इकतीस जिलों में ये वैकेंसी निकल करके आई हुई है जिसका ऑनलाइन आवेदन जो है वर्तमान समय में चल रहा है। देखिए अप्लाई डेट की अगर मैं बात करूंगा ना तो अलग अलग जिलों में ये वैकेंसी निकाली गई है। तो किसी किसी जिले में जो लास्ट डेट रखा गया है वो पंद्रह अक्टूबर है और किसी किसी जिले में जो लास्ट डेट रखा गया है वो सत्रह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस लास्ट डेट है। तो आप जिस भी जिले से बिलोंग करते हो आप अपना नोटिफिकेशन देख लीजिएगा कि आप जिस भी जिले से अप्लाई करोगे उसका लास्ट डेट जो है यहाँ पर क्या रहने वाला है। अब मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा कि किन किन जिलों में ये वैकेंसी निकाली गई है और वहां पर नंबर ऑफ टोटल सीटें जो हैं कितनी है। तो नंबर वन वाराणसी की अगर मैं बात करूंगा तो यहां पर एक सौ निन्यानवे पदों पर यह वैकेंसी निकाली गई है। झांसी में दो सौ नब्बे सीटें हैं, हमीरपुर में एक सौ पैंसठ सीटें हैं, अमेठी में सबसे ज़्यादा चार सौ सत्ताईस सीटें हैं, कन्नौज में एक सौ अड़तीस सीटें हैं, आगरा में चार सौ बयासी सीटें हैं, अलीगढ़ में चार सौ निन्यानवे सीटें हैं, अंबेडकर नगर में तीन सौ पचास सीटें हैं। वहीं पर अमरोहा की बात करेंगे तो एक सौ बयालीस सीटें हैं, औरैया में तीन सौ इक्कीस सीटें हैं और अयोध्या में दो सौ अट्ठारह सीटें हैं। आजमगढ़ की बात करेंगे तो चार सौ इकसठ सीटें हैं, बागपत में एक सौ निन्यानवे सीटें हैं, बहराइच में छः सौ बत्तीस सीटें हैं, बलिया में सतहत्तर सीटें हैं, बलरामपुर में तीन सौ अट्ठासी सीटें हैं, बांदा में दो सौ दस सीटें हैं, बाराबंकी में चार सौ बीस सीटें हैं। उसके अलावा बाराबंकी में तीन सौ उनतीस सीटें हैं, बस्ती में दो सौ अड़सठ सीटें हैं, बिजनौर में पाँच सौ सात सीटें हैं, बदायूं में पाँच सौ पैंतीस सीटें हैं और बुलंदशहर में चार सौ सीटों पर यह वैकेंसी निकाली गई है। उसके अलावा और भी कुछ जिले हैं जिनमें कि ये वैकेंसी निकाली गई है, यहाँ पर जगह नहीं है इस वजह से मैं लिख नहीं पाया हूँ। इसके अलावा फतेहपुर हो गया, इटावा हो गया, चित्रकूट हो गया, फिरोजाबाद हो गया, इन सभी में भी वैकेंसी निकाली गई है। यहाँ पर मैंने स्क्रीनशॉट लगा दिया है। नंबर ऑफ टोटल सीटें कितनी है आप सभी लोग देख सकते हो। देखिए दोस्तों, पद की अगर मैं बात करूंगा ना तो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के पद पर यहाँ पर यह वैकेंसी निकाली गई है। अब काफी सारे लोग यही नहीं जानते होंगे कि आंगनवाड़ी के पद पर जो है, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के पद पर क्या काम करना पड़ता है। तो देखिए, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा जो भी स्कीमें आती हैं, जो भी योजनाएं आती हैं, खासतौर पर जो पिछड़ा समाज है, जो गरीब महिलाएं हैं, बच्चे हैं, उन तक इन स्कीमों का, इन योजनाओं का लाभ पहुंचाना आंगनवाड़ी कार्यकर्ता का काम होता है। उसके अलावा घर घर जाकर के बच्चों का टीकाकरण करना, उसके अलावा जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं तो सरकार की तरफ से उनके लिए जो भी राशन आता है, जो दवाइयाँ आती हैं, घर घर तक पहुंचाना इनका बेसिकली काम होता है। तो यही सारा काम होता है एक आंगनवाड़ी कार्यकर्ता का। तो इस पद पर यह वैकेंसी जो है जारी की गई है। प्रत्येक जिले के लिए अलग अलग नोटिफिकेशन जो है जारी किया गया है। ये नोटिफिकेशन आप जो है इसके ऑफिशियल वेबसाइट UP anganwadi bharti dot in पर देख सकते हो। इसका जो लिंक है मैं टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, साथ ही साथ अप्लाई लिंक भी मैं डाल दूंगा, वहां से भी आप ऑनलाइन आवेदन जो है इसमें कर सकते हो। और देखिए, एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अपने मोबाइल के द्वारा इसमें ऑनलाइन आवेदन जो है बिल्कुल भी मत कीजिएगा, नहीं तो कुछ ना कुछ जो है गलती आप कर दोगे। साइबर कैफे चले जाइएगा, वहाँ पर जो है चालीस पचास रुपये लगेंगे, वहाँ जाकर के आप सभी लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। हालांकि फ़ी की अगर मैं बात करूंगा ना तो यहाँ पर इसमें किसी प्रकार का कोई भी पैसा नहीं लगेगा। आप चाहे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, यहाँ पर बिल्कुल निःशुल्क आप इसमें फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। लेकिन साइबर कैफे जा करके ही फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। अप्लाई मोड पूरी तरीके से ऑनलाइन है। देखिए, पिछली बार जो वैकेंसी आई थी ना, उसमें जो अप्लाई मोड है वो ऑफलाइन रखा गया था। तो ऑफलाइन वैकेंसी में ज़्यादातर क्या होता है कि फर्जीवाड़ा बहुत हो जाता है, धांधली हो जाती है और जिनको ये लाभ मिलना होता है ना, वहां तक ये लाभ नहीं पहुंच पाता है। लेकिन इस बार क्या हुआ है कि इस बार पूरी तरीके से ये ऑनलाइन वैकेंसी निकाली गई है। वेबसाइट जैसा कि मैंने आपको बता दिया है UP anganwadi bharti dot in पर जा करके आप सभी लोग ऑनलाइन आवेदन जो है कर सकते हो। शैक्षणिक योग्यता की अगर मैं बात करूंगा तो सभी बारहवीं पास महिलाएं जो है इस वैकेंसी में आवेदन कर सकते हैं, आपके चाहे कितने भी परसेंटेज मार्क्स हो। लेकिन देखिए, यहाँ पर मेरिट के आधार पर सिलेक्शन होगा, इसलिए जिनके ज़्यादा परसेंटेज होंगे ना उनको यहाँ पर उतना ही लाभ मिलने वाला है, ठीक है ना। केवल महिलाएं जो है इस वैकेंसी के लिए ऑनलाइन आवेदन जो है कर सकते हैं। और देखिए, एक बात मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, जो आपका गांव है, वार्ड है, नगर पंचायत है या फिर ग्राम पंचायत के जो रहने वाले हैं, जो आपका निवासी है, उसी से आप वहीं से अप्लाई कर सकते हो। जैसे सपोज that आप आगरा के रहने वाले हो, अब आगरा में कई सारे ग्राम पंचायत, नगर पंचायत आते होंगे, ठीक है ना। तो आप अपने ही ग्राम पंचायत या नगर पंचायत या फिर वार्ड से जो है अप्लाई करोगे और वो निवास प्रमाण पत्र भी आपको लगाना पड़ेगा। ये नहीं कि आप आगरा के रहने वाले हो और आप वाराणसी से अप्लाई कर रहे हो, झांसी से अप्लाई कर रहे हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। मतलब कि आप जिस भी नगर पंचायत या ग्राम पंचायत से बिलोंग करते हो ना, तो वहीं पर आप जो है अप्लाई कर सकते हो। कहने का मतलब है कि आप दूसरे नगर पंचायत या फिर दूसरे जिले में अप्लाई नहीं कर पाओगे, ठीक है ना। यहाँ पर किसी प्रकार का कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होगा। बारहवीं के परसेंटेज के आधार पर आपका जो है सिलेक्शन होने वाला है, ये चीज़ मैंने आपको बता दिया है। और देखिए इस वैकेंसी में एक कंडीशन भी यहाँ पर रखी गई है दोस्तों। यहाँ पर वरीयता की अगर मैं बात करूंगा ना, तो बीपीएल कार्ड यानी कि वे महिलाएं जो कि गरीबी रेखा से नीचे का जीवन यापन कर रही है ना, जिनके पास बीपीएल का राशन कार्ड बना है, उनको यहाँ पर सबसे ज़्यादा प्राथमिकता दिया जाएगा। उसके बाद जो है जो विधवाएं महिलाएं हैं जिनके की जो हस्बैंड है वो खत्म हो चुके हैं, उनको यहाँ पर प्राथमिकता दिया जाएगा। उसके बाद तलाकशुदा जो महिलाएं हैं उनको यहाँ पर जो है बेनिफिट सबसे ज़्यादा दिया जाएगा। और उसके बाद क्या होगा कि जो नॉर्मल जो महिलाएं हैं उनको यहाँ पर वरीयता दी जाएगी। तो ये यहाँ पर मैंने आपको सीरीज से बता दिया है, बीपीएल कार्ड, विधवा और तलाकशुदा महिलाओं को यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है वरीयता दी जाएगी। संबंधित दस्तावेज आपको ऑनलाइन आवेदन करते टाइम पर लगाना पड़ेगा, प्रस्तुत करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान से समझ लीजिएगा। एज क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूँगा तो अट्ठारह साल से लेकर के पैंतीस साल तक के जो कैंडिडेट है इसमें आवेदन कर सकते हैं। और जो आपकी एज की गणना की जाएगी वो जुलाई 2024 के अकॉर्डिंग की जाएगी, यानी कि इस डेट तक आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 35 साल के अंदर होना चाहिए, तब जाकर के आप इस वैकेंसी में आवेदन कर पाओगे। और वेतन की अगर मैं बात करूंगा तो जो मानदेय मिलता है, देखिए इसमें वेतन की अगर मैं बात करूंगा ना तो बहुत ज़्यादा वेतन नहीं दिया जाता है, आठ हज़ार या नौ हज़ार रुपये मानदेय मिलता है गवर्नमेंट की तरफ से, वो आपको यहाँ पर दिया जाएगा। क्योंकि यहाँ पर जानते हैं डेली आपका काम नहीं होता है, सप्ताह में एक दिन, दो दिन या तीन दिन इस तरह से काम रहता है। जब भी कोई योजनाएं आती हैं तो आपको उन योजनाओं का लाभ जो है, जो गरीब समाज के लोग हैं, जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं, उन तक पहुंचाना आपका काम रहेगा और उन स्कीम के बारे में जागरूक करना आपका जो है यहाँ पर काम रहेगा, ठीक है ना। अब आवश्यक दस्तावेज की अगर मैं बात करूंगा कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए जिससे कि आप सभी लोग इसमें आवेदन जो है कर सकते हो, तो सबसे पहले तो आपके पास शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए, यानी कि बारहवीं की मार्कशीट सर्टिफिकेट होना चाहिए। उसके अलावा आपके पास जो है आधार कार्ड होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, स्टेट लेवल का होगा तो भी चल जाएगा, सेंट्रल लेवल का होगा तो भी चल जाएगा। उसके अलावा आपके पास जो है निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए कि आप किस जिले के निवासी हो, तो निवास प्रमाण पत्र यहाँ पर बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो है आपके पास एक एक्टिव मोबाइल नंबर होना चाहिए जिस पर ओटीपी जो है भेजा जाएगा, और एक जीमेल आईडी होना चाहिए, ठीक है ना, और पासपोर्ट पासपोर्ट साइज फोटो लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों ये सारे डॉक्यूमेंट्स लगेंगे जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया है। आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के पद पर यह वैकेंसी आई हुई है जिसका ऑनलाइन आवेदन वर्तमान समय में चल रहा है। पंद्रह या सत्रह अक्टूबर इसका लास्ट डेट होने वाला है। सभी इकतीस जिलों के लिए ये वैकेंसी निकाली गई है। तो आप सभी लोग के लिए यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा और सुनहरा अवसर निकला है, आप सभी लोग अप्लाई कर सकते हो। उत्तर प्रदेश की जो महिलाएं हैं वही इस वैकेंसी में आवेदन कर पाएंगे। और इसके सिलेक्शन प्रोसेस की अगर मैं बात करूंगा तो 72 डे यानी कि बहत्तर दिनों में इसके चयन प्रक्रिया को पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया जाएगा।
तो दोस्तों I hope कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो। यदि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी फिर मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।